साथियों नमस्कार। साथियों UPPCS के लिए जो करंट अफेयर की सीरीज हम चला रहे हैं उसमें आगे बढ़ते हैं। देखिए, national multidimensional poverty index, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ये सूचकांक यूएनडीपी इस्तेमाल करता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इस सूचकांक के जरिए ये पता लगाया जाता है कि किसी भी देश में गरीबी की स्थिति कैसी है। ठीक है, इसमें तीन चार चीज़ों को देखा जाता है, उसके बेसिस पर यह आइडिया लगता है कि किसी भी देश की या किसी भी जगह की स्थिति कैसी है। इसको पूरी दुनिया में कई देशों में लागू किया गया है, भारत में भी लागू किया गया है और भारत में इस इंडेक्स का जितना भी मूल्यांकन वगैरह है, निकालना है, देखना है, पब्लिश करना है, वो सारा काम करता है नीति आयोग। ठीक है, तो अभी 17 जुलाई 2023 को नीति आयोग ने इस इंडेक्स को निकाला है और ये दूसरा एडिशन है। पहला निकाला था 2021 में, नीति आयोग अपने तरीके से निकाल रहा है। ठीक है, पहला 2021 में, दूसरा 2023 में, जुलाई 2023 में। इस बार जो रिपोर्ट है, जो ये सूचकांक है, ये आधारित है राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण, याद रखना, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण। पूछा जाएगा कि इस बार मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो नीति आयोग ने निकाला है उसकी थीम या वो किस चीज़ पर बेस्ड था, तो ये था national family health survey, national family health survey, national family health survey. ठीक है, टोटल हमारे जितने भी राज्य और यूटी हैं उनको मिलाकर के ये निकाला गया है और 707 डिस्ट्रिक्ट इसमें शामिल थे, 707 देश के 707 डिस्ट्रिक्ट शामिल थे, याद रखना है सभी डिस्ट्रिक्ट नहीं थे। और इस बीच ये भी पता किया गया है इसके द्वारा कि 2015-16 की तुलना में 2019 और 21 के बीच, यानी कि लगभग ये पाँच साल की अवधि मान लें हम, इस बीच 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। तेरह दशमलव पाँच करोड़ लोग ऐसे हैं जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से दूर हुए हैं, मुक्त हुए। ठीक है, यानी कि 2015-16 में जो परसेंटेज चौबीस दशमलव आठ पाँच था वो घट करके चौदह दशमलव नौ छः रह गया है। तो याद रखना है कितना हो गया है अब, fourteen point nine six, fourteen point nine six, fourteen point nine six, fourteen point nine six. पहले कितना था? पहले कितना था? Twenty four point eight five, twenty four point eight five, twenty four point eight five से फोर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स हो गया, मतलब ट्वेंटी फोर से फोर्टीन के आसपास कुछ हो गया है, ऐसे ही याद रखना है। कौन से स्टेट है जहाँ पर सबसे ज़्यादा काम हुआ है? यूपी में, फिर बिहार में और फिर एमपी में। ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा काम हुआ है। और शहरों में स्थिति पहले आठ दशमलव छः पाँच थी, अब पाँच दशमलव दो सात हो गई है। और गांव में बत्तीस दशमलव पाँच नौ थी, उन्नीस दशमलव दो आठ हो गई है। याद रखना है, शहर आठ से पाँच हुए हैं और गांव बत्तीस से उन्नीस हुए हैं। शहर आठ से पाँच हुए हैं और गांव बत्तीस से उन्नीस हुए हैं। ठीक, इस चीज को याद रखना है। और ये भी याद रखना है कि नीति आयोग निकालता है और दूसरा एडिशन था, ठीक है। इसके अलावा अगर यूपी की बात की जाए, सिर्फ यूपी यूपी में ही कि कहाँ पर कितना काम हुआ है या क्या है क्या नहीं है, तो हमारे देश यूपी में सबसे ज़्यादा जो गरीबी वाला मामला है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो कहीं का है तो बहराइच का है। बहराइच की स्थिति बहुत ख़राब है। फिर श्रावस्ती की स्थिति खराब है, फिर Balrampur, B S B, B S B, Bahraich, Shravasti, Balrampur, Bahraich, Shravasti, Balrampur, Bahraich, Shravasti, Balrampur, ये याद रखना, यहाँ पर स्थिति सबसे ज़्यादा खराब है। और सबसे बढ़िया कहाँ पर है, मिनिमम कहाँ निकला है, गाजियाबाद में, फिर लखनऊ में, फिर कानपुर में। गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, सिर्फ यूपी यूपी की बात हो रही है। गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद का टॉप पर मामला है, ये याद रखना है बस, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया कि यूएनडीपी ने 2010 में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स निकालता है, वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है। इस इंडेक्स में मानव विकास सूचकांक है, इस इंडेक्स में एमपीआई के क्राइटेरिया को शामिल किया गया है, यानी कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो मैं बता रहा था। इसमें क्या-क्या देखा जाता है, एजुकेशन देखी जाती है, हेल्थ देखी जाती है और लिविंग स्टैंडर्ड देखे जाते हैं, यानी कि आपकी जो ज़िंदगी जीने का तरीका है वो उसका स्टैंडर्ड कितना है। तो ये तीन चीज़ों को देख करके ये इंडेक्स निकाला जाता है। जिसका इंडेक्स सबसे ज़्यादा खराब आया, इसका मतलब वहाँ पर ये तीनों की स्थिति खराब है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है। नोडल एजेंसी नीति आयोग, ये आपको पता चली गया होगा। अब अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ है आपकी वैभव फेलोशिप योजना। देखिए जो वैभव है, वैभव, वैभव का पूरा मतलब जो था वो पहले सरकार ने 2020 में एक शिखर सम्मेलन किया था जिसमें वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, इस पर बात करी गई थी। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक यानी जितने भारतीय वैज्ञानिक विश्व में फैले हुए हैं उन सबको बुलाना है, कैसे भी इंडिया में लेकर के आना है और उनसे इंडिया में ला करके रिसर्च और डेवलपमेंट करवाना है कि तुम लोग बाहर मत फैलो, इंडिया में आओ और यहाँ काम करो, यहाँ हम तुम्हें सारी फैसिलिटी देंगे। उस चीज़ के लिए ये एक शिखर सम्मेलन किया गया था 2020 में। इसी की शॉर्ट फॉर्म है वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक को अगर मैं शॉर्ट कर दूं तो वैभव बन जाता है, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, ठीक है। देखो वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, ये है वैभव फेलोशिप योजना है कि आप इंडिया में आइए और यहाँ पर रिसर्च और डेवलपमेंट करिए और हम हम आपको पूरी सुविधाएं देंगे जो भी चाहिए आपको। और 18 ज्ञान केंद्रों में आपको काम करना है, मतलब कार्य क्षेत्रों में, है ना, 18 अलग अलग कार्य क्षेत्रों में आपको काम करना है। या आप इसमें काम करते हैं तो भारत आइए। कौन कौन से हैं याद रख लो, क्योंकि पता नहीं पूछ ले UPPCS, UPPCS कुछ भी पूछ सकता है, वो UPPCS है, कुछ भी कर सकता है। तो देखो क्वांटम चर्चा में है आजकल, एआई चर्चा में है, IT तो आपको पता ही है, डेटा साइंस चर्चा में है, फोनोटिक्स है, एनर्जी है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, सेमीकंडक्टर है, फिर कम्युनिकेशन है, एग्रीकल्चर है और एरोस्पेस है। हल्का हल्का याद होना चाहिए कि कौन कौन से डिपार्टमेंट है। एग्रीकल्चर भी है, ठीक है। बाकी देखो क्वांटम आदमी खुद ही सोच लेता है कि हाँ ये तो होगा ही, एआई भी होगा, IT भी होगा, डेटा साइंस भी होगा। फोनोटिक्स आदमी हो सकता है भूल जाए, फोनोटिक्स याद रखना, एनर्जी होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स होगा, सेमीकंडक्टर होगा, कम्युनिकेशन भी होगा, एरोस्पेस हो सकता है भूल जाए, एग्रीकल्चर भूल जाए, इन तीन पे आदमी भूल सकता है। तो हल्का फुल्का दिमाग में रखना, ठीक है। तो ये वैभव स्कीम क्या है? वैभव स्कीम ये है कि हमको फेलोशिप देनी है उन साइंटिस्ट लोगों को जो भारत से बाहर रह करके भी काम कर रहे हैं, हम चाहते हैं भारत में आएँ और इन 18 कार्य क्षेत्रों में काम करें जिससे भारत को लाभ हो, ठीक है। अगली न्यूज़, अगली न्यूज़ है आपकी माहिर। माहिर की मतलब होता है mission on advanced and high impact research, इसका शॉर्ट फॉर्म है MAHIR, mission on advance and high impact research. ये जून 2023 में मामला स्टार्ट किया गया है और ये कौन-कौन सी मंत्रालय चला रहे हैं? विद्युत मंत्रालय हमारा यानी कि जो बिजली वाला है, तथा नवीकरणीय और नवीन ऊर्जा मंत्रालय, ठीक है, new and renewable energy ministry, ये दोनों मिलकर के इसे चला रहे हैं। 2023-24 से 2027-28 तक पाँच वर्षों के लिए ये कार्यक्रम चलेगा, ये मिशन चलेगा और इसका उद्देश्य है कि भारत को उन्नत विद्युत प्रौद्योगिकी हेतु नवनिर्माण केंद्र बनाना है, यानी कि मॉडर्न बिजली का केंद्र बनाना है, ठीक है। बिजली के मामले में नई टेक्नोलॉजी लेके आनी है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी लेके आनी है और भारत को उसका हब बनाना है, सेंटर बनाना है। उसके लिए माहिर योजना चलाई गई है। भारत को बनाना है माहिर, ठीक है, माहिर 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 योजना के एक तरीके से रिसर्च होगा इसमें कि कैसे इसको बड़ा बनाया जाए। इसकी संरचना दो स्तर की है, इसमें एक एपेक्स कमेटी होगी जो सब कुछ डिसीजन लेगी और एक टेक्निकल स्कोपिंग कमेटी होगी जो टेक्निकल काम करेगी। जाहिर सी बात है, एक डिसीजन वाली चीज़ चाहिए होती है और एक टेक्निकल वाली टीम चाहिए होती है, दो मिलके ही काम कर पाते हैं। ये बात पल्ले पड़ गई, ये बात पल्ले पड़ गई। अब आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज़ है हमारी, पुरानी न्यूज़ याद हो रही है ना, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, बहुआयामी गरीबी सूचकांक जो निकाला है, कौन निकालता है? नीति आयोग, ठीक है। यूपी में सबसे बुरी स्थिति किसकी है? बहराइच की। सबसे अच्छी किसकी है? गाजियाबाद की। दूसरे नंबर पे सबसे अच्छी किसकी है? लखनऊ की। याद हो गया। और यूएनडीपी ने जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वो निकालता है, उसी का एक जो नया पैरामीटर शामिल किया 2010 में, वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है। ये बात पल्ले पड़ गई। इतनी बात दिमाग में बैठाई रखनी है। और माहिर योजना किसके लिए है? बिजली के लिए। बिजली में माहिर होना है। माहिर यो, माहिर योजना बिजली के लिए है, ठीक है जी, दिमाग बैठ गई। और एक और है वैभव फेलोशिप योजना। वैभव, वैभव, वैभव यानी कि विदेशों में फैले हुए वैज्ञानिकों को भारत लाना है, उनको हमें सुविधाएं प्राप्त करानी है, फेलोशिप देनी है, यानी एक तरीके से वजीफा वगैरह देना है और उनको 18 कार्य क्षेत्रों में कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करना है। इतनी बातें दिमाग में बैठा के अगली न्यूज़ पे आइए। यह राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23।
ये हर साल निकाली जाती है F S S A I. आप कोई भी फ़ूड प्रोडक्ट प्रोडक्ट खरीदते हो, पैकेट पे F F S S A I द्वारा प्रमाणित ऐसे करके लिखा रहता है। इसका मतलब होता है food safety and security authority of India. ये भारत की वो अथॉरिटी है जो इस चीज़ को सुनिश्चित करती है कि जो भी चीज़ आप खा रहे हैं वो आपके लिए सेफ़ है और अच्छी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये हर साल सूचकांक निकाला जाता है इस संस्था द्वारा, जो पहला निकाला गया था 2019 में। ठीक है, 2019 में ये निकाला गया था 7 जून को, जिस दिन विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस होता है। तो UPPCS ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि world food security day, world food security day कब मनाया जाता है? सात जून को मनाया जाता है, सात जून को मनाया जाता है। ठीक है, सात जून, सात जून। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक पहला कब निकाला? 2019 में, जब चुनाव हुए थे पिछले। इस इंडेक्स में हमें पता चला केरला की स्थिति सबसे अच्छी है, सबसे ज्यादा पॉइंट मिले हैं 63 पॉइंट। फिर पंजाब है, फिर तमिलनाडु है, फिर एमपी है, फिर यूपी है। पूछेगा यूपी का कौन सा स्थान है? पांचवा, बावन दशमलव पाँच, बावन दशमलव पाँच, बावन दशमलव पाँच, बावन दशमलव पाँच। पूछेगा बड़े राज्यों में सबसे आखिरी स्थान पर कौन है? बिहार, उन्नीसवें स्थान पर है ये, है ना। बड़े राज्यों में आखिरी स्थान पर उन्नीसवें स्थान पर है बिहार, ये बात पता होनी चाहिए। छोटे राज्यों में टॉप किसने किया? गोवा। आजकल लोग गोवा घूमने जाते हैं ना, गोवा। फिर मणिपुर, मणिपुर भी काफी चर्चा में था। फिर सिक्किम, सिक्किम भी चर्चा में रहता है। छोटे राज्यों में लास्ट पे कौन रहा है? मिजोरम। लास्ट पे कौन रहा है? मिजोरम, मिजोरम। तो टॉप पर केरला। पूछेगा यूपी की रैंकिंग क्या है? पांचवी है बस। छोटे में सबसे नीचे कौन रहा है? मिजोरम, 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 मिजोरम। मैप में भी सबसे नीचे लटका रहता है वो, ऐसे करके, ऐसे मैप बनाते हैं ना तो नीचे लटका रहता है मिजोरम, उसे याद रखना है। और अगर यूटीज में पूछेगा, यूनियन टेरिटरी में, तो यूनियन टेरिटरी में जम्मू कश्मीर ने टॉप किया है। जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के मामले में कई सारे इंडेक्स में टॉप किया है इस साल। दिल्ली ने, फिर चंडीगढ़। लास्ट कौन रहा है? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप भी चर्चा में था लेकिन वो लास्ट रहा है। किस मामले में? फूड सिक्योरिटी इंडेक्स के मामले में। ये बात पल्ले पड़ गई, ठीक है। अगला, अगली न्यूज़ है हमारी निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक 2.0 2021-22 में। देखिए होता क्या है, हमारे देश में एक स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग है, यानी कि स्कूल एजुकेशन और लिटरेसी डिपार्टमेंट। ये क्या करता है, स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में राज्यों को और यूटीज को अलग अलग रैंकिंग प्रदान करता था कि स्कूली शिक्षा में आप अच्छा काम कर रहे हो आपको रैंक वन, आप बेकार काम कर रहे हो आपको रैंक फाइव, ये जो भी है। तो इसी रैंकिंग सिस्टम को बोलते हैं पीजीआई, परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स, निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक। बात सही है। इसे 2019 में पहली बार लाया गया था, लेकिन अब इसमें थोड़ा सा संशोधन कर दिया है, इसे बदलाव कर दिया है 2021-22 में, और इसे अब बोलते हैं पीजीआई 2.0। अब इसमें क्या किया जाएगा, पहले रैंकिंग देते थे, अब रैंकिंग नहीं देंगे, अब ग्रेड देंगे, और टोटल 10 ग्रेड रहेंगे। यानी कि जिसका टॉप आया उसे कुछ बोलेंगे, फिर दूसरे वाले को कुछ बोलेंगे, जैसे होता ना grade A, grade B, grade C, grade D, ऐसे करके। तो जो टॉप पे आएगा उसे बोलेंगे दक्ष, उसके बाद जो आएगा उसे कुछ और बोलेंगे, फिर उसे कुछ और बोलेंगे। दक्ष उसे बोलेंगे जिसके हज़ार अंकों में से 940 से ज़्यादा अंक आएँगे। हज़ार अंकों में से 940 से ज़्यादा अंक आएँगे, उसे बोलेंगे दक्ष। लेकिन ये बात भी है कि दक्ष किसी और को अभी तक हम कह नहीं सकते, किसी को भी अभी दक्ष नहीं कह सकते। ठीक है जी? दक्ष अभी हम किसी को कह नहीं सकते, ये भी इसमें एक बात कही गई है। और जो सबसे कम लेकर के आएगा उसे हम कहेंगे आकांक्षी थ्री, आकांक्षी थ्री जिसके सबसे कम आएँगे, यानी कि जिसके 460 तक अंक आ जाएँ तो उसे हम आकांक्षी थ्री कह देंगे। ये बात सही है। तो अभी तक पीजीआई टू में किसी भी राज्य को या यूटी को उच्चतम ग्रेड दक्ष प्राप्त नहीं हुआ है और ना हो सकता, वो कैटेगरी ही नहीं है। कोई भी राज्य ऐसा नहीं हो सकता जो एजुकेशन में बिल्कुल टॉप पर पहुँच जाए, उस ऊपर कोई जा ही नहीं सकता। ये कैटेगरी रखी ही नहीं जाएगी किसी के लिए। नाम जरूर है बट दिया किसी को नहीं जाएगा। अभी तक सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है पंजाब ने और चंडीगढ़ ने, जिन्हें प्रेचेस्ट दो में रखा है, प्रेचेस्ट दो में रखा है, जिनके रेंज 641 से 700 के बीच में प्राप्त हुआ है। दक्ष कोई नहीं है अभी तक, उत्कर्ष कोई नहीं है अभी तक, उत्कर्ष दूसरा है, ठीक है। और आपके फिर उत्तम कोई नहीं है, अति उत्तम में भी कोई नहीं है, प्रेचेस्ट एक में कोई नहीं है, प्रेचेस्ट दो में है, चंडीगढ़ और पंजाब। पूछेगा पूछेगा यूपी किसमें है, यूपी के बारे में भी बताइए, तो यूपी है आकांक्षी दो में। इसी में बिहार है, असम है, जम्मू कश्मीर है, झारखंड है, लद्दाख है, मणिपुर है, नागालैंड है, उड़ीसा है, तेलंगाना है, त्रिपुरा, उत्तराखंड है। और आकांक्षी थ्री में कौन है? अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय, मिजोरम है। यूपी क्या है? आकांक्षी दो, यानी लास्ट से दूसरा, ठीक है, शिक्षा के मामले में। अब आता है N I R F India rankings 2023। ये क्या है साहब? एन I R F होता है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, ठीक है, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। इसकी शुरुआत 29 सितंबर 2015 से की गई थी और ये पहली बार जो दिया गया था अप्रैल 2016 में दिया गया था। पूछेगा पहली बार कब दिया था? 2016 में। पहली बार कब दिया था? 2016 में। पहली बार कब दिया था? 2016 में, ठीक है। इसमें क्या है, हमारे देश में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेज हैं, जितने भी शैक्षिक संस्थान हैं बड़े-बड़े, उनको रैंकिंग दी जाती है। और इसमें पांच श्रेणियां हैं टोटल। ओवरऑल है, कॉलेजेस है, यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं, इनोवेशंस हैं। इसमें आठ विभाग हैं यानी सब्जेक्ट डोमेन्स हैं जिनमें इनको रैंकिंग दी जाती है अलग-अलग कॉलेजेस को या यूनिवर्सिटीज़। इंडिया रैंकिंग्स 2023 में पिछले संस्करण की तुलना में तीन बदलाव किए गए हैं। तीन क्या-क्या बदलाव किए गए हैं साहब? देखिए, तीन बदलाव ये हैं, कृषि एवं समृद्ध, कृषि एवं संबंध क्षेत्र, एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर्स को भी एक नए विषय के रूप में शामिल किया गया है। जो ये विषय थे ना, ये आठ विषय, इनमें इसको भी शामिल किया गया है। नवाचार श्रेणी में रैंकिंग प्रथम बार जारी की गई है, इनोवेशन वाली में पहली बार जारी करी जा रही है, ठीक है, इनोवेशन पहली बार जारी करी जा रही है रैंकिंग। और उसके बाद वास्तुकला नामक विषय के दायरे में विस्तार किया गया है। कोई विषय है वास्तुकला, उसमें भी दायरा बढ़ाया गया है। और ओवरऑल कैटेगरी में लगातार पाँचवें वर्ष 2019 से 23 भारतीय आईआईटी मद्रास को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान जो आईआईटी मद्रास है, Indian Institute of Technology Madras को पहला स्थान प्राप्त हुआ है लगातार पांचवीं वर्ष, है ना, पांचवीं वर्ष। पहले पर रहा है मद्रास, फिर है आईआईटी बेंग, नहीं ये आईआईएससी बेंगलोर है, फिर है आईआईटी दिल्ली, फिर आईआईटी बॉम्बे, ये सब है। तो याद रखना मद्रास टॉप पर है। यूपी का कौन सा है? कानपुर है पाँचवें नंबर पे। टॉप टेन में यूपी का केवल एक है, कानपुर है पाँचवें नंबर पे, ठीक है। बिहार स्थित आईआईटी पटना को सिक्सटी सिक्स रैंक मिली है और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस को जो बेंगलोर में है उसको विश्वविद्यालय की श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। तो यूनिवर्सिटीज़ में पहले पर कौन है? IISc Bangalore, IISc Bangalore, Indian Institute of Science Bangalore पहला स्थान यूनिवर्सिटीज़। और कॉलेजेस में किसको मिला है? आईआईटी मद्रास को। ये बात प्राप्त पता होनी चाहिए, ठीक है। कॉलेज श्रेणी में शीर्ष स्थान मिरांडा हाउस दिल्ली को मिला है। कॉलेज श्रेणी में, कॉलेज श्रेणी में मिरांडा हाउस दिल्ली को मिला है। तो यूनिवर्सिटीज़ में टॉप पे कौन, यूनिवर्सिटीज़ में टॉप पे कौन रहा है? IISc Bangalore, Indian Institute of Science Bangalore, ठीक है। और कॉलेज में टॉप पे कौन रहा है ये भी देखना है, अलग से कॉलेज भी दिया जाता है। कॉलेज में टॉप पे रहा है मिरांडा हाउस दिल्ली कॉलेज श्रेणी में। अनुसंधान में कौन रहा है रिसर्च में? भारतीय विज्ञान संस्थान वही आईआईएससी बेंगलोर। नवाचार इनोवेशन में आईआईटी कानपुर। इंजीनियरिंग के विषय में आईआईटी मद्रास, मद्रास वही। प्रबंधन मैनेजमेंट में IIT IIM Ahmedabad, IIM Ahmedabad, Indian Institute of Management Ahmedabad. Pharmacy में राष्ट्रीय औषधीय शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान हैदराबाद। इतना नहीं याद रखना, इतना कोई नहीं पूछ रहा, एक आध दो पता होने चाहिए और ज़्यादा कोई नहीं पूछता, ठीक है। बाकी इसमें ज़्यादा दिमाग मत मानना, थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए हल्का सा। पहली बार कब आया था ये पता होना चाहिए बस। इस बार कौन सा संस्करण था? आठवां था, ठीक है। पहली बार कब आया था? देखो 2016 में, 2016 में। जो रैंक किसकी दे रहा था? 2015 वाली, ठीक है। और ये आठ, ये आठ विषय हैं, आठवां संस्करण है, ठीक। नए संसद भवन का उद्घाटन, देखिए आपने सुना होगा या देखा ही होगा कि नया पार्लियामेंट बना दिया गया है। पुराने वाले पार्लियामेंट को अब हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो ब्रिटिश एरा की निशानी को याद दिलाता है, वो गुलामी की निशानी है, ब्रिटिशर्स ने बनाया था। अब जो हमने नया बनाया है ये पूरी तरह से हमने बनाया है, हमारा ही है और अपने ही तरीकों से हम इसे चलाएंगे, ठीक है। तो कॉलोनियल एरा यानी कि जब ब्रिटिशर्स रहा करते थे तो उस समय पर एडविन लुटियन हुआ करते थे, एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर, हर्बर्ट बेकर, इन दोनों ने मिलकर के सेंट्रल विस्टा कॉम्प्लेक्स बनाया था जिसको 1931 में खोला गया था। इस कॉम्प्लेक्स में, बड़े से कॉम्प्लेक्स में राष्ट्रपति भवन आता है, संसद आता है, नॉर्थ और साउथ ब्लॉक आता है और आपका रिकॉर्ड डिपार्टमेंट आता है, अभिलेख कार्यालय आता है, ठीक है।
जो नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक है ना, बड़े इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री वगैरह लोग वहीं रहते हैं, वो सब आता है, पार्लियामेंट आता है, राष्ट्रपति भवन आता है और आपका अभिलेख आ, वो आता है, ये हमारा कार्यालय, ठीक है। ये सब सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में 1931 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है साहब। अब हमने क्या किया, 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया, जो नया वाला हमने बनाया है, और उद्घाटन के टाइम पर पिचहत्तर रुपए का सिक्का और स्मारक डाक टिकट को भी जारी किया गया है। और प्रधानमंत्री ने एक सेनेगोल है, सेनेगोल आपने देखा होगा, सेनेगोल काफी पवित्र है, उसको भी स्पीकर की कुर्सी के ठीक बगल में स्थापित किया है, वहां पर इसे टिकाया है, ठीक है। नए संसद भवन की जो डिजाइन है ये अहमदाबाद के आर्किटेक्चर है, आर्किटेक्चर फर्म है H C P design planning and management private limited, उसने तैयार की है, एच सी पी ने, ठीक है। कैसे आकार का है? त्रिभुजा आकार का है, ट्रायंगुलर शेप का है, त्रिभुजा आकार का है, ट्रायंगुलर शेप का है, चार मंजिला है। पूछेगा कितने मंजिला है? चार मंजिला है, ठीक है। इसका एरिया कितना है? लगभग चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, इतना बड़ा एरिया है। इसमें तीन मुख्य प्रवेश द्वार हैं, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार, कर्म द्वार। ज्ञान योग आपने सुना होगा, कर्म योग, ध्यान योग, ऐसे ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार, कर्म द्वार है। इसमें लोकसभा में 888 सीटें हैं अभी तक और बनाई गई हैं, बैठ सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं कितने एमएलए वहां पर हैं, सॉरी एमपी वहां पर हैं। और राज्यसभा में 384 सदस्यों के बैठने की जगह बनाई गई है। जो नया संसद भवन है इसमें लोकसभा का जो आंतरिक हिस्सा है वो राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है। लोकसभा का हिस्सा, आंतरिक हिस्सा हिस्सा किस पर आधारित है? राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है। जबकि राज्यसभा का राष्ट्रीय पुष्प कमल पर आधारित है। इसके साथ ही राष्ट्रीय वृक्ष बरगद भी स्थित है इसके प्रांगण में, ये भी पता होना चाहिए। पूछेगा कौन सा पेड़ है? राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद। पूछेगा राज्यसभा किसके हिसाब से डिजाइन की गई है इंटरनली? लोटस के हिसाब से। लोकसभा किसके हिसाब से डिजाइन की गई है इंटरनली? हम कहेंगे पीकॉक के हिसाब से। ये आपको बात पता होनी चाहिए। अच्छा, ये सेनेगल का क्या चक्कर है? जब हमारा देश आज़ाद होने वाला था 1947 में, तो 14 अगस्त को क्या हुआ था, हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू को तमिल आधीनम धार्मिक मठ है वहां पर एक, उस आधीनम ने हमारे पंडित जी को एक सेनेगोल दी थी भेंट के रूप में, तमिलियंस ने दी थी भेंट के रूप में कि हम लोग आज़ाद हो रहे हैं, ये उसकी निशानी है, आप इसे रखिए। तो हमारे पंडित जी ने उसे लेकर के इलाहाबाद के संग्रहालय म्यूजियम में रख दिया था, प्रयागराज में रख दिया था, और ये लगभग पाँच फुट लंबी है, इसको वहीं पर रखा हुआ था। फिर 28 मई को प्रधानमंत्री मोदी ने इसे वहां से उठवा करके इसे हमारे नए पार्लियामेंट में स्थापित करवाया है, ठीक है। सेनेगल के शीर्ष पर भगवान शिव और पवित्र बैल नंदी को नक्काशी के माध्यम से चित्रित किया गया है, ये भी पता होना चाहिए। और तमिलनाडु में जो चोल वंश हुआ करता था ना, चोल वंश, चोल राजा हुआ करते थे, वो लोग क्या करते थे, जब अपना राजवंश शिफ्ट करते थे, एक राजा दूसरे राजा को रिप्लेस करता था, तो सेनेगोल भेंट करके शिफ्ट किया करते थे। तो इस सेनेगोल उस चीज की निशानी, ठीक है ना, ये बात पता होनी चाहिए। उसके बाद उड़ान 5.2 हमारे देश में 2016 में एक स्कीम लॉन्च करी गई थी, उड़े देश का आम नागरिक, उड़ान स्कीम, उड़े देश का आम नागरिक। इस स्कीम के तहत हवाई जहाज़ के सफ़र को सस्ता किया गया था, जिससे कि आम नागरिक भी उसे अफोर्ड कर सके, ठीक है। 2017 में इसी स्कीम के तहत पहली जो उड़ान भरवाई गई थी वो शिमला से दिल्ली तक भरवाई गई थी, यानी कि उड़ान हुई थी। उसके बाद अभी तक उस उड़ान स्कीम के लगभग चार फेजेस कंप्लीट हो चुके हैं, उड़ान 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 और अब लेकर के आए हैं हम उड़ान 5.0। ठीक है, कब शुरुआत हुई है? 21 अप्रैल 2023 को। कौन सा मंत्रालय करता है? कौन सा मंत्रालय करता है? विमानन मंत्रालय, एविएशन मिनिस्ट्री करेगा। और तो इसमें उद्देश्य यही है कि दूर दराज और क्षेत्रीय इलाकों में कनेक्टिविटी को बढ़ाना, लोग हवाई जहाज से ज़्यादा से ज़्यादा जाएं। दो हज़ार तेईस में चौबीस मई को हेलीकॉप्टर मार्गों के लिए विशेष रूप से उड़ान 5.1 योजना की शुरुआत की गई है, ठीक है, हेलीकॉप्टर मार्गों के लिए। फिर पच्चीस जुलाई 2023 को एक हेली समिट हुआ था, हेली शिखर सम्मेलन 2023। ये कहाँ पर हुआ था पूछा जाएगा, ये खजुराहो में हुआ था, मध्य प्रदेश में, ठीक है ना। वहाँ पर इस चीज़ का उद्घाटन हुआ था। हेली समिट पूछा जाएगा, हेली समिट कहाँ हुआ, आपको लगेगा विदेश में हुआ जाकर के। इसी में 5.2 5.2 लाई गई है, उड़ान 5.2 योजना और हेली सेवा ऐप को भी लॉन्च किया गया है। 5.2 योजना को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। इसमें क्या होगा, श्रेणी वन ए यानी कि 9 से भी कम सीट और श्रेणी वन यानी 20 से भी कम सीट जैसे छोटे विमानों के जरिए दूर दराज के क्षेत्रों तक कनेक्टिविटी सुनिश्चित करी जाएगी 5.2 में। बात सही है, 5.2 में क्या किया जाएगा, छोटे विमानों से दूर की कनेक्टिविटी को सुनिश्चित किया जाएगा। बड़े देश का आम नागरिक, कब आई थी पहली योजना, पता होना चाहिए, कब आई थी, रिकॉल करिए, कब आई थी, 2017, ठीक है। मैं पहली उड़ान भरी है 2016 में योजना शुभारंभ हुई थी। अभी इतनी न्यूज़ रखते हैं, आगे की न्यूज़ करेंगे हम कल।